हेलो दोस्तों, नमस्कार। Aditya classes exam Guru channel में आप सबका स्वागत है। आइए आज हम लोग current affair static GK GS की क्लास को देखते हैं। तो सबसे पहले गणेश जी का नाम लेते हुए श्री गणेशाय नमः। और आइए आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं क्या है, ठीक है। आप सब कैसे हैं, आप सबकी पढ़ाई कैसी चल रही है? और उम्मीद है आप ठीक से मन लगा के पढ़ रहे होंगे। बाकी फर्स्ट पेपर की तैयारी मैं करा रहा हूँ। आइए देखते हैं निम्न में से कौन सा जोड़ा सुमेलित है, मुख्यमंत्री और राज्य। अभी याद रखिएगा, अभी हाल में चुनाव हुआ है। जब चुनाव होता है तो एग्जाम में उनसे संबंधित मुख्यमंत्री और राज्यपाल जो पूछे जाते हैं। यहाँ मुख्यमंत्री का क्रम है, बताना है क्या मणिक साहा नागालैंड के हैं मुख्यमंत्री, क्या कोरनाड संगम मेघालय के हैं, क्या सुखविंदर सिंह सुक्खू हिमाचल प्रदेश के हैं और क्या भूपेंद्र पटेल गुजरात के हैं। आपको बताना है इसमें से कौन सा ऑप्शन जो है गलत है। तो इसमें गलत ऑप्शन यही पहला जो है गलत है, याद रखिएगा। मणिक साहा ये त्रिपुरा के मुख्यमंत्री हैं। मणिक साहा कहाँ के हैं? त्रिपुरा के हैं, याद रखिएगा। और नागालैंड के नेफ्यू कौन है? नेफ्यू रियो, याद रखिएगा। नेफ्यू रियो कहाँ के हैं? नागालैंड के। बाकी आप याद किए रहिएगा। कोरनाल्ड संगम मेघालय के, मेघालय के और सुखविंदर सिंह सुक्खू हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, भूपेंद्र पटेल गुजरात, गुजरात के, ठीक है। प्रश्न से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट कंटेंट होंगे जो प्रश्न के बाद दिए जाएंगे, ठीक है, ताकि आपकी तैयारी ठीक से हो जाए। अब देखेंगे भारत की प्रथम महिला मुख्यमंत्री। अगर आपके एग्जाम में पूछ दे कि भारत की प्रथम महिला मुख्यमंत्री या उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री, या आपके एग्जाम में पूछ दे भारत की प्रथम महिला राज्यपाल या उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला राज्यपाल, तो याद रखिएगा एक ही व्यक्ति होंगे, यानी भारत की प्रथम महिला मुख्यमंत्री सुचेता कृपलानी, याद रखिएगा। कौन? मैं लिख दे रहा हूं ताकि आपको नोट्स बनाने में आसानी हो, सुचेता कृपलानी, ठीक है। और उत्तर प्रदेश की प्रथम मुख्यमंत्री यही हो जाएंगी, याद रखिएगा। और उत्तर प्रदेश की प्रथम दलित महिला मुख्यमंत्री तो सुश्री मायावती, याद रखिएगा। कौन हो जाएंगी? मायावती, याद रखिएगा, अगर ऐसा पूछेगा तो, ठीक है। अगर आपके एग्जाम में पूछे उत्तर प्रदेश की प्रथम मुख्यमंत्री, यहाँ प्रथम मुख्यमंत्री पूछ रहा है न कि स्त्री पुरुष पूछ रहा है, तो याद रखिएगा गोविंद बल्लभ पंत लगाइएगा। यानी उत्तर प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री आप क्या लगाएंगे ऑप्शन में? गोविंद, गोविंद बल्लभ, बल्लभ पंत, ठीक है। चलिए एक प्रश्न कमेंट बॉक्स में आपको लिख के बताना है, गोविंद बल्लभ पंत जो है कृषि कृत्रिम जलाशय उत्तर प्रदेश के किस जिले में है, आपको कमेंट बॉक्स में लिख के बताना है। यहाँ देखिएगा भारत की प्रथम महिला राज्यपाल जो है सरोजनी नायडू। कौन है? सरोजनी नायडू, याद रखिएगा भारत की प्रथम महिला राज्यपाल, और यही उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला राज्यपाल, और इनको उपाधि क्या दिया गया है, नाइटिंगेल ऑफ इंडिया, या कह सकते हैं कि स्वर कोकिला कहा जाता है, ठीक है। और याद रखिएगा स्वर कोकिला भारत कोकिला, स्वर कोकिला लता मंगेशकर को कहा जाता है, भारत कोकिला सरोजिनी नायडू को कहा जाता है, ठीक है। लोकसभा का क्रम पूछ दे अगर आपके एग्जाम में, तो लोकसभा का चूंकि चुनाव आने जा रहा है इसलिए ऐसे प्रश्न आ सकते हैं, तो लोकसभा का क्रम याद रखिएगा अभी सत्रहवां चल रहा है। मई 26 मई को नरेंद्र मोदी यानी भारत की दूसरी सरकार आ सकती है, कौन सी आएगी समय बताएगा। तो 26 मई को जो है याद रखिएगा ये अठारहवां, अठारहवां हो जाएगा। लेकिन अगर राष्ट्रपति प्रधानमंत्री पूछेंगे तो याद रखिएगा इन दोनों का क्रम, इन दोनों का क्रम जो है पंद्रह, जो है पंद्रहवां चल रहा है, याद रखिएगा। क्रम के विषय में अगर पूछ दे, कभी पूछता है कि वर्तमान में मुख्य चुनाव आयुक्त का क्रम क्या है, तो मुख्य चुनाव आयुक्त का क्रम पच्चीसवां है, राजीव कुमार है। और मुख्य चुनाव आयुक्त के बाद पूछेगा पच्चीसवां और किसका क्रम है, तो आरबीआई के गवर्नर जो है शक्तिकांत दास का क्रम भी क्या है, पच्चीसवां है, ये आप याद रखिएगा। अक्सर आपके एग्जाम में पूछ देता है कि वर्तमान में सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश का क्रम क्या है, तो पचासवां है, ये आप जो है याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आते हैं हम लोग नेक्स्ट पेज पे। नेक्स्ट पेज पे दूसरा क्वेश्चन है, मार्च 2022 में असम मेघालय सीमा विवाद को हल करने हेतु समझौता पर निम्नलिखित में से किसने हस्ताक्षर किया? भारत के गृह सचिव तथा असम एवं मेघालय के पुलिस महानिदेशक ने, केंद्रीय गृह मंत्री असम मेघालय के मुख्यमंत्री ने, भारत के गृह सचिव तथा असम मेघालय के मुख्य सचिव ने, और असम तथा मेघालय के मुख्यमंत्री। तो कौन इस पे हस्ताक्षर किया, याद रखिएगा, तो असम और मेघालय के मुख्यमंत्री ने इस सीमा पर क्या किया, इसमें हस्ताक्षर किया। आइए इससे संबंधित फैक्ट देख लेते हैं कि अगर आपके एग्जाम में पूछ दे कावेरी जल विवाद, देखिएगा अगर पूछता है कि दक्षिण भारत की गंगा किसे कहा जाता है, तो दक्षिण भारत की गंगा यानी दक्षिण भारत लगा हो तो कावेरी लगाइएगा, लेकिन दक्षिण की गंगा अगर पूछेगा तो गोदावरी लगाइएगा। कावेरी नदी का पानी गर्मी के दिनों में भी नहीं सूखता है, ये दक्षिण भारत की नदियों में एक अपवाद नदी है, याद रखिएगा। और दक्षिण भारत के मैक्सिमम नदियों का पानी गर्मी के दिनों में कम हो जाता है, लगभग सूख जाता है, ठीक है। इसीलिए दक्षिण भारत की गंगा जो है कहा जाता है कावेरी नदी को। दक्षिण भारत लगा हो तो, अगर दक्षिण लगा हो तो गोदावरी लगाइएगा, लेकिन बूढ़ी गंगा के नाम से अगर पूछेगा तो गोदावरी लगाइएगा नासिक के किनारे, ठीक है। अब यहाँ देखेंगे कावेरी जल विवाद, आपके एग्जाम में अगर प्रश्न आ जाए कि कावेरी जल विवाद किन दो राज्यों के बीच, किन राज्यों के बीच में है, तो याद रखिएगा केरल लगाएंगे आप, केरल और किसके बीच में है, तमिलनाडु के बीच में है। केरल और तमिलनाडु के बीच में याद रखिएगा कावेरी जल विवाद है। कावेरी जल विवाद न्यायाधिकरण स्थापना ये कब हुआ था, 1990 में आपके एग्जाम में आ सकता है। भारत बांग्लादेश के बीच में जल विवाद है, कौन सा जल विवाद है आपके एग्जाम में आ सकता है, तो तिस्ता जल विवाद याद रखिएगा। कौन सा मित्रों? तिस्ता जल विवाद जो है, जल विवाद है भारत और किसी के बीच में, बांग्लादेश के बीच में। याद रखिएगा जल किस सूची का है, तो राज्य सूची का है। यही आपको एक फैक्ट मैं बताना चाहूंगा, जल यानी राज्य सूची का है, यानी पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश के बीच में यह विवाद है, तीस्ता जल विवाद। आप जानते होंगे कि अभी जो है पश्चिम बंगाल गवर्नमेंट जो है और केंद्र गवर्नमेंट का आपसी तालमेल न होने के कारण यह तीस्ता जल विवाद अभी तक सुलझाया नहीं गया है। आपके एग्जाम में पूछ सकता है किन किन देशों के बीच में है, तो भारत बांग्लादेश के बीच में है। इत्मीनान से आराम से पढ़िए, आप एग्जाम क्लियर कर लेंगे, घबराने की बात नहीं है, ठीक है। कहीं पढ़िए, एक जगह पढ़िए। सिंधु जल समझौता किन दो देशों के बीच है, तो याद रखिएगा सिंधु जल समझौता भारत और पाकिस्तान के बीच है दोस्तों, भारत और पाकिस्तान के बीच है। ये कब हुआ था, तो 1960 में हुआ था, याद रखिएगा। यानी अगर देखा जाए तो ये अब भूगोल का विषय है, चूंकि यहाँ चर्चा करने लायक नहीं है कि जैसे तीन नदियों का पानी भारत 80% लेता है और तीन नदियों का पानी जो है पाकिस्तान जो है 20% लेता है। फिर तीन नदियों का पानी भारत 20% लेता है और तीन नदियों का पानी जो है ये 80% पाकिस्तान लेता है, ठीक है। और उसके बाद भारत की सबसे अधिक पानी ढोने वाली नदी कौन सी है, या कह सकते हैं कि आयतन में सबसे बड़ी नदी भारत की कौन सी हो जाएगी, तो आप क्या लगा देंगे, ब्रह्मपुत्र नदी लगाइएगा दोस्तों। कौन सी नदी? ब्रह्मपुत्र नदी, याद रखिएगा। ब्रह्मपुत्र नदी भारत में सिर्फ दो राज्यों से होकर बहती है, एक अरुणाचल प्रदेश और दूसरा याद रखिएगा असम, और उसके बाद बाहर निकल जाती है कहाँ, बांग्लादेश में चली जाती है। जब यही ब्रह्मपुत्र नदी जब तिब्बत में चीन में रहती है तो इसका नाम सांगपो रहता है, लेकिन यही जब जो है ब्रह्मपुत्र नदी अरुणाचल प्रदेश में आती है इसे दिहांग के नाम से जाना जाता है। यही जब असम में आती है तो इसे ब्रह्मपुत्र के नाम से जाना जाता है, और यही ब्रह्मपुत्र नदी जब बांग्लादेश में जाती है इसे जमुना के नाम से जाना जाता है, और यही जमुना नदी पद्मा नदी यानी गंगा नदी से बांग्लादेश में मिलके मेघना नदी बनाती है, ठीक है दोस्तों। और भारत की सबसे लंबी नदी क्या हो जाएगा, तो गंगा नदी, 2525 किलोमीटर, याद रखिएगा। गंगा नदी भारत के पांच राज्यों से होते हुए उत्तर प्रदेश के 28 जिलों से होकर गुजरती है। भारत की सबसे लंबी नदी गंगा नदी। क्लियर है। अगर आपके एग्जाम में पूछे कि विश्व की सबसे चौड़ी नदी अमेजन नदी किस देश में है, तो ब्राजील लगाइएगा। और विश्व की सबसे लंबी नदी जो है नील नदी किस देश में है, तो आप मिस्र लगाएंगे, ठीक है। आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री में। और ये क्लास कैसा लग रहा है आप कमेंट बॉक्स में जरूर फीडबैक दीजिएगा, ताकि इसके साथ ही सुधार के साथ नए क्लास को देखा जाए। भारत के किस राज्य ने, भारत के किस राज्य ने स्वच्छ जल, जल सुरक्षा के लिए देश का प्रथम digital water data bank aquarium अप्रैल 2022 में शुभारंभ किया?
उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु, कर्नाटक और पंजाब। आंसर क्या हो जाएगा इसका? कर्नाटक हो जाएगा, ठीक है। आइए इसके विषय में देखते हैं। अगर आपके एग्जाम में पूछ दे कि भारत का प्रथम, अगर पूछ दे आपके एग्जाम में कि भारत का प्रथम गोल्ड एटीएम, तो क्या लगाएंगे दोस्तों? बेंगलोर लगाइएगा। और बेंगलुरु को क्या बोलते हैं? जो है सिलिकॉन सिटी बोला जाता है, भारत का सिलिकॉन सिटी, याद रखिएगा। सिलिकॉन सिटी उसे कहते हैं जहाँ कंप्यूटर सॉफ्टवेयर का वर्क अधिक होता है। जैसे भारत का सिलिकॉन सिटी यदि बेंगलोर कर्नाटक में है तो उत्तर प्रदेश का सिलिकॉन सिटी कहाँ है? नोएडा, याद रखिएगा। भारत का प्रथम डिजिटल वाटर बैंक ये भी बेंगलोर कर्नाटक में लगा दीजिएगा आप। अगर आपके एग्जाम में पूछ दे भारत का प्रथम अनाज एटीएम, तो कहाँ लगाएंगे? गुरुग्राम लगाइएगा। और गुरुग्राम कहाँ है? तो हरियाणा में है, याद रखिएगा। कहाँ है? हरियाणा में है। भारत में प्रथम जल मेट्रो परियोजना, यहाँ देखिएगा दो चीज, भारत का प्रथम जल मेट्रो परियोजना अगर पूछे तो कहाँ लगाएंगे आप? जो है केरल। कहाँ लगाएंगे? केरल। अगर यही पूछ दे आपसे कोची केरल में। भारत में प्रथम नदी के अंदर ट्रेन चला, ये कहाँ? पश्चिम बंगाल या कहाँ? कलकत्ता आप लगा देंगे। कहाँ लगा देंगे? कलकत्ता। केरल में कहाँ? कोच्चि, ठीक है। उसके बाद भारत में या भारत में प्रथम ओपन रॉक संग्रहालय, अगर आपसे एग्जाम में पूछे ओपन रॉक संग्रहालय क्या है? खुला चट्टान रखने का संग्रहालय, यानी ओपन रॉक संग्रहालय कहाँ है? तो ये हैदराबाद आप एग्जाम में लगाएंगे। कहाँ है? हैदराबाद। हैदराबाद ध्यान से सुनेंगे और आपको सुनते ही याद होना चाहिए। भारत का प्रथम पेपरलेस कोर्ट, ये देखिएगा तीन चीज आपके एग्जाम में आ सकता है। भारत का प्रथम पेपरलेस कोर्ट, भारत का प्रथम पेपरलेस विधानसभा, भारत का प्रथम पेपरलेस बजट। तो याद रखिएगा प्रथम पेपरलेस कोर्ट, याद रखिएगा केरल हाई कोर्ट। क्या लगाएंगे एग्जाम में आप? केरल हाई कोर्ट, ठीक है। इसको थोड़ा साफ से लिख दूं मैं, केरल हाई कोर्ट लगाएंगे आप। क्या लगाएंगे आप? केरल, केरल हाई कोर्ट, ठीक है, ठीक है मित्रों। उसके बाद भारत का प्रथम पेपरलेस विधानसभा आप क्या लगाएंगे? नागालैंड लगाइएगा। क्या लगाएंगे आप? नागालैंड। और भारत का प्रथम पेपरलेस बजट ये क्या लगाएंगे आप? उत्तर प्रदेश लगाइएगा। भारत का प्रथम एलपीजी सक्षम धूम्रपान मुक्त राज्य अगर पूछ दे तो आप लगाएंगे कहाँ? हिमाचल प्रदेश, ठीक है, हिमाचल प्रदेश, ठीक है। हम आपको बताना है हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला है, तो हिमाचल प्रदेश की दूसरी राजधानी क्या होगा ये आपको बताना है। भारत का प्रथम राज्य जिसने भांग की खेती को वैध घोषित किया, ये भी क्या हो जाएगा? हिमाचल प्रदेश। मैंने आपसे प्रश्न पूछा हिमाचल प्रदेश की राजधानी जो है शिमला है, तो हिमाचल प्रदेश की दूसरी राजधानी क्या है, ये आपको कमेंट बॉक्स में लिख के बताना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना के अंतर्गत लक्षित है? याद रखिएगा प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना के अंतर्गत लक्षित है सीमांत किसान, डेयरी किसान, भूमिहीन कृषि श्रमिक, फुटपाथ विक्रेता। तो आंसर इसमें हो जाएगा फुटपाथ विक्रेता। याद रखिएगा, यानी आसान किस्तों में, आसान किस्तों में कम ब्याज पर आसानी से जो है ऋण मुहैया कराकर इनके विकास किया जाए। फुटपाथ विक्रेता जो लोग छोटे व्यापारी होते हैं, यही जो है प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना के अंतर्गत आता है।
इसकी शुरुआत 12 अप्रैल 2022 को हुई थी। तो मित्रों आज ये आते हैं हम लोग 2022 के कुछ प्रमुख योजनाओं के विषय में जो आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है और मेरे हिसाब से आपको ये याद होना चाहिए। प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना ये कब शुरुआत हुआ था? तो 12 अप्रैल 2022। ये चूंकि 22 का ही है तो आप याद करेंगे, आसानी रहेगा। अग्निपथ योजना याद रखिएगा, अग्निपथ योजना आप जानते होंगे 4 वर्ष के लिए, तो ये 14 जून, 14 जून 2022 को आया था, 14 जून 2022 को अग्निपथ योजना। पीएम आदि आदर्श ग्राम योजना, ये भी सेम डेट याद रखिएगा, 14 जून 2022 को, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। उसके बाद युवा 2.0 योजना, ये 2 अक्टूबर को आया था, 2 अक्टूबर 2022 को आया था। उसके बाद डिजिटल शक्ति 4.0 योजना, ये 16 नवंबर, 16 नवंबर 2022 को आया था, 16 नवंबर 2022 को आया था। अमृत भारत स्टेशन योजना याद रखिएगा 27 सितंबर, 27 सितंबर 2022 को आया था, ठीक है। कमेंट बॉक्स में आपको बताना है 27 सितंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है, ठीक है, 27 सितंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है। आते हैं मित्रों नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सेंट्रल विस्टा संदर्भित करता है नई दिल्ली में एक IT park का निर्माण। दूसरा है एक आम केंद्रीय सचिवालय के साथ एक नई संसद, प्रधानमंत्री और उपराष्ट्रपति के आवासों का निर्माण। तीसरा है नई दिल्ली में एक वाणिज्यिक क्षेत्र का निर्माण। और चौथा है सभी मंत्रियों के लिए आवासों का निर्माण। तो इसका आंसर क्या होगा? एक आम केंद्रीय सचिवालय के साथ एक नई संसद, प्रधानमंत्री और उपराष्ट्रपति आवासों का निर्माण। तो चलिए आइए देखते हैं इससे संबंधित क्या फैक्ट आपके एग्जाम में बन सकते हैं। तो सबसे पहले ये प्रश्न आएगा कि सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट क्या है। याद रखिएगा रायसीना हिल से, ठीक है, रायसीना हिल से इंडिया गेट तक का जो दोनों ओर का जो प्रशासनिक क्षेत्र होता है उसी को जो है सेंट्रल विस्टा कहा जाता है। यानी रायसीना हिल से और इंडिया गेट के बीच जो पथ है उसे राजपथ के नाम से, अब वर्तमान में कर्तव्य पथ के नाम से जाना जाता है। उसी के चारों ओर का क्षेत्र, दोनों ओर का जो प्रशासनिक क्षेत्र है जैसे संसद भवन, प्रधानमंत्री, उपराष्ट्रपति भवन इत्यादि, ये जो है लगभग छियासी एट्टी, एट्टी सिक्स एकड़ में फैला हुआ है। इसी का जो है नवीनीकरण कह सकते हैं या पुनर्निर्माण जो है सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के अंतर्गत आ सकता है। तो क्या आंसर लिखेंगे आप? आएंगे रायसीना हिल से, रायसीना हिल्स, रायसीना हिल से लेकर कहाँ तक? India Gate, India Gate, India Gate के दोनों ओर, के दोनों ओर, दोनों ओर, दोनों ओर प्रशासनिक क्षेत्र का, याद रखिएगा दोनों ओर प्रशासनिक क्षेत्र का पुनर्निर्माण, पुनर्जीवित निर्माण या कह सकते हैं नवीनीकरण, नवीनीकरण सेंट्रल विस्टा के नाम से जाना जाता है, विस्टा के नाम से जाना जाता है, नाम से जाना जाता है, ठीक है। लेकिन अगर पूछे कि यह प्रोजेक्ट किस कंपनी को दिया गया तो याद रखिएगा टाटा। यह प्रोजेक्ट किसे दिया गया? टाटा प्रोजेक्ट को दिया गया, ठीक है। टाटा प्रोजेक्ट कंपनी को ये दिया गया, ठीक है। मैं, मैं चाहता हूं कि आप इसे कॉपी में नोट करें ताकि आपको एग्जाम से पहले जब दोहराएं तो ये आपको याद रहे। ये प्रथम सीरीज है और ऐसी सीरीज चलेगी, पूरी कोशिश करूंगा इस क्लास के माध्यम से आपको current affair, static GK GS आपको कंप्लीट करूं, और इसीलिए इसका नाम रखा गया सुदर्शन चक्र वन। पहला क्लास है, अब पहले कॉपी जो है क्लास से नई कॉपी में इसको बनाइएगा। यह प्रोजेक्ट किस मंत्रालय द्वारा है? तो याद रखिएगा शहरी, शहरी आवास केंद्रीय, ऐसे लिखिएगा, केंद्रीय शहरी आवास मंत्रालय के अंतर्गत यह है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम लोग। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ परंपरागत औषधि का वैश्विक केंद्र स्थापित करने जा रहा है? ध्यान दीजिएगा फिर से, यानी अभी कोविड काल के बाद जब ये जगह, तो अब ये क्या कह रहे हैं कि किस स्थान पर विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ के परंपरागत औषधि का वैश्विक केंद्र स्थापित करने जा रहा है? जाफना श्रीलंका में, जामनगर भारत में, जोहान्सबर्ग दक्षिण अफ्रीका में, हरिद्वार भारत में। तो इसका आंसर होगा जामनगर। जामनगर कहाँ? गुजरात में, भारत में ये स्थापित करने जा रहे हैं, ठीक है। ठीक है मित्रों, इससे संबंधित क्या फैक्ट बनेगा आइए वो देखते हैं। सबसे पहले विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना कब हुआ था? तो याद रखिएगा आठ अप्रैल, आठ अप्रैल 1948 को इसकी स्थापना होती है। और इसका हेडक्वार्टर या मुख्यालय कहाँ है? तो जिनेवा में है दोस्तों। तो जिनेवा है कहाँ? तो स्विट्जरलैंड। स्विट्जरलैंड याद रखिएगा धरती का स्वर्ग कहा जाता है और भारत का स्वर्ग कश्मीर को कहा जाता है। इसके वर्तमान हेड कौन है? तो doctor, doctor Tedros, doctor Tedros Adhanom, ठीक है, एडोनोस। ये नाम अच्छा अपने हिसाब से आगे पीछे कर लीजिएगा। अगर आपके एग्जाम में पूछे कि राष्ट्रीय आयुर्वेदिक अनुसंधान संस्थान का मुख्यालय भारत में कहाँ है तो क्या आंसर देंगे, ठीक है। चलिए कमेंट में बताइए आप लोग कि राष्ट्रीय आयुर्वेदिक अनुसंधान संस्थान का मुख्यालय कहाँ है। तो दोस्तों आप एग्जाम में लगाइएगा जयपुर। क्या लगाएंगे? जयपुर। और राष्ट्रीय आयुर्वेदिक दिवस कब मनाया जाता है? दो नवंबर को मनाया जाता है। और नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी कहाँ है भारत में? तो पूना में है। पूना कहाँ है? महाराष्ट्र में है। राष्ट्रीय स्वास्थ्य संस्थान इंपॉर्टेंट प्रश्न है, राष्ट्रीय स्व-, इसको आईएमपी कर लीजिएगा, आपके एग्जाम में आ सकता है। क्यों आ सकता है बता रहा हूँ। राष्ट्रीय स्वास्थ्य संस्थान इसका मुख्यालय कहाँ है? तो अहमदा, अहमदाबाद में है। अहमदाबाद कहाँ है? साबरमती नदी किनारे गुजरात में। और वस्त्र अनुसंधान केंद्र कहाँ है? ये भी अहमदाबाद में है।
अब देखिए आपके एग्जाम में क्यों आएगा। अगर आपसे आपको बताया गया था कि भारत का प्रथम रेल यूनिवर्सिटी तो बड़ौदा में, भारत का प्रथम खेल यूनिवर्सिटी मणिपुर में, भारत का प्रथम वस्त्र यूनिवर्सिटी तो सूरत में। याद रखिएगा भारत का प्रथम वस्त्र यूनिवर्सिटी सूरत में है। और यहाँ देखिएगा वस्त्र अनुसंधान केंद्र कहाँ है? अहमदाबाद में है। इसलिए आपके एग्जाम में ये प्रश्न आ सकता है, ध्यान से इसको देखिएगा। राष्ट्रीय वन पेट्रोलियम संवेदी सूचक बासमती चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ है? तो देहरादून में है। देहरादून किसकी राजधानी है दोस्तों? उत्तराखंड की राजधानी है, याद रखिएगा। तो उत्तराखंड की दूसरी राजधानी क्या है ये आपको कमेंट बॉक्स में लिख के बताना है। राष्ट्रीय खनन और ईंधन अनुसंधान केंद्र कहाँ है? तो धनबाद लगाएंगे आप। कहाँ लगाएंगे? धनबाद लगाएंगे। और राष्ट्रीय आलू, राष्ट्रीय आलू अनुसंधान केंद्र कहाँ है? तो कुफरी। कुफरी कहाँ है दोस्तों? शिमला। और शिमला अभी हमने बताया श्यामल यानी कहाँ? हिमाचल प्रदेश में है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं क्या है कि कोविड नाइन्टीन के लिए दिया जाने वाला सिनोवैक क्या है? सिनोवैक क्या है? तो गैर प्रतिकृति वायरल वेक्टर है, एम आर एन वैक्सीन है, प्रोटीन उप इकाई है और संपूर्ण वायरस का टीका है। तो ये सिनोवैक याद रखिएगा, ये संपूर्ण वायरस का टीका है। आइए इसके विषय में फैक्ट क्या आ सकता है। आपको दो कंपनी का नाम याद रखना है, आपके एग्जाम में आ सकता है और क्यों आ सकता है इसका कारण हम बता रहे हैं। सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया याद रखिएगा ये पूना में है। ये कहाँ है? पूना में है। और इसके संस्थापक हैं साइरस, इस समय वर्तमान में अध्यक्ष कौन है इसके? साइरस पुणे वाला, ठीक है, साइरस पुणे वाला है, ठीक है। और ये भारत बायोटेक ये कहाँ है? हैदराबाद। हैदराबाद कहाँ है? तेलंगाना, ठीक है, हैदराबाद, ठीक है। और इसके जो है संस्थापक इसमें कौन है वर्तमान अध्यक्ष? तो कृष्ण एला। कौन है? कृष्ण एला और सुचित्रा एला, ठीक है, एला याद रखिएगा। इन दोनों लोग को पद्म विभूषण दिया गया था। इनोवैक, इनोवैक क्या है ये? या बी बी वी एक सौ चौवन, इनोवैक या बी बी वी एक सौ चौवन ये नाक से दी जाने वाली कोविड की दवा है, याद रखिएगा, ठीक है। क्या आंसर लिखेंगे? नाक से, नाक से दी जाने वाली, दी जाने वाली, नाक से दी जाने वाली कोविड की, कोविड की क्या है दोस्तों? दवा है, ठीक है। और कोविशील्ड, कोविशील्ड क्या है? वो याद रखिएगा, कोविशील्ड को इसने बनाया जिसका नाम है सीरम, सीरम, सीरम और इंस्टीट्यूट, इंस्टीट्यूट ने इसको बनाया। और कोवैक्सीन को किसने बनाया? तो भारत बायोटेक ने, भारत बायोटेक कंपनी ने इसको बनाया, ठीक है। उम्मीद है आप याद रखेंगे। निम्नलिखित में से किस ऑपरेशन के अंतर्गत भारत सरकार द्वारा भारत के मेडिकल छात्रों को यूक्रेन से भारत लाया गया? यानी यूक्रेन के राष्ट्रपति कौन है? व्लादिमीर जेलेंस्की। और रूस के राष्ट्रपति कौन है? व्लादिमीर पुतिन, ठीक है। तो भारत ऑपरेशन हिमालय के अंतर्गत, ऑपरेशन गंगा के अंतर्गत, ऑपरेशन गोदावरी के अंतर्गत, ऑपरेशन यमुना के अंतर्गत, तो याद रखिएगा ऑपरेशन गंगा के अंतर्गत।
मेरे हिसाब से कुछ ऑपरेशन है जिसको आप याद कर लेंगे तो आपके एग्जाम में काम चल जाएंगे, ठीक है। तो आइए देखते हैं कौन-कौन आपको ऑपरेशन याद करना चाहिए आपके एग्जाम की दृष्टि से। ऑपरेशन कावेरी, अभी तत्कालिक घटना है ये, ये कल परसों की घटना याद रखिएगा। ऑपरेशन कावेरी ये कहाँ से, ये सूडान का है, याद रखिएगा। भारत जो है, भारतीय नागरिक को सूडान से भारत लाने के लिए कौन सा ऑपरेशन चलाया गया, तो ऑपरेशन कावेरी। ऑपरेशन दोस्त याद रखिएगा, अभी तुर्की में, याद रखिएगा, तुर्की और सीरिया में भूकंप आया था, वहां से जो है मदद के लिए ये जो है ऑपरेशन दोस्त चलाया गया था। ऑपरेशन गंगा अभी हमने पढ़ा यूक्रेन से नागरिकों को लाने के लिए। ऑपरेशन देवी शक्ति याद रखिएगा, ये अफगानिस्तान में जो भारतीय फंसे थे उनको यहाँ लाने के लिए ऑपरेशन देवी शक्ति। ऑपरेशन समुद्र सेतु सेतु ये मालदीव से भारतीयों को लाने के लिए कोविड के काल में, याद रखिएगा दोस्तों, ये आपके एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही इम्पोर्टेंट है, आ सकता है, इसे याद रखिएगा, ठीक है। आते हैं नेक्स्ट, और केंद्रीय पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय भारत सरकार ने डॉल्फिन डे मनाने की घोषणा किया, जो मनाया जाता है पाँच अक्टूबर को, पच्चीस अक्टूबर को, पंद्रह अप्रैल को, तो पंद्रह जुलाई को। इसका आंसर होगा पाँच अक्टूबर को। अब आते हैं हम लोग देखते हैं भारत का जलीय राष्ट्रीय जीव किसे कहते हैं, तो भारत का जलीय राष्ट्रीय जीव डॉल्फिन को ही कहा जाता है और डॉल्फिन को या गंगेसु के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, गंगेसु के नाम से जाना जाता है। भारत का प्रथम डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र कहाँ है? पटना में है, याद रखिएगा। पटना का प्राचीन नाम पाटलिपुत्र और उससे पहले क्या नाम था, तो कुसुमपुरा था। तो पटना को किसने बसाया था, तो उदायन ने बसाया था, याद रखिएगा। डॉल्फिन मैन ऑफ इंडिया के नाम से किसे जानते हैं, तो रविंद्र सिन्हा को जानते हैं, याद रखिएगा। रविंद्र सिन्हा को डॉल्फिन मैन ऑफ इंडिया के नाम से जानते हैं। पाँच अक्टूबर को दोस्तों याद रखिएगा, आपने अभी पढ़ा डॉल्फिन डे, और पच्चीस अक्टूबर को याद रखिएगा विश्व, विश्व सफेद छड़ी, छड़ी दिवस, विश्व सफेद छड़ी दिवस ये किस लिए है? ये विकलांगों के लिए। और पंद्रह अप्रैल को याद रखिएगा विश्व आर्ट दिवस या विश्व कला दिवस आप कब जानेंगे? पंद्रह अप्रैल को, ठीक है। और पंद्रह जुलाई को याद रखिएगा विश्व, विश्व युवा, युवा कौशल दिवस, कौशल दिवस कब मनाया जाता है? तो पंद्रह जुलाई को। तो नौ अप्रैल को याद रखिएगा अभी राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू ने गज उत्सव, गज उत्सव जो है मनाया, कहाँ कब मनाया? नौ अप्रैल को, ठीक है। और आज का दसवां ये प्रश्न है अभी कि वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में केंद्रीय विश्वविद्यालय में स्नातक प्रवेश के लिए एकल खिड़की प्रवेश परीक्षा का नाम क्या है? C U E T, C E T, C E T और सी ई टी, ये आंसर होगा। तो ये चूंकि कैसा क्लास था बताइए, अभी मैंने दस क्वेश्चन ही रखा, इसका पीडीएफ Telegram ग्रुप में दे दिया जाएगा क्योंकि सभी परीक्षाओं के लिए ये सार्वजनिक क्लास चला जा रहा है। तो जो लोग Telegram ग्रुप से जुड़े ना हो जुड़ जाइए।
और UPHESC का टेस्ट सीरीज चला जा रहा है और जिसके लिए उन्नीस सौ निन्यानवे रेट है, लेकिन अभी नौ सौ निन्यानवे दिया जा रहा है। ये जब तक इक्यावन का एग्जाम ना हो जाए UPHESC का जीएस पेपर के लिए समान ज्ञान के लिए टेस्ट डेली आपको चल रहा है। इसमें सुविधा क्या मिलेगा आपको? पीडीएफ नोट्स हिंदी इंग्लिश में, मॉडल पेपर टेस्ट में, syllabus wise test, grouping wise test, solved paper, six unit test और इसकी वैलिडिटी एग्जाम तक रहेगी। और इस तरह की वीडियो आपको प्रतिदिन एक मिलेगा। मैं चाहूँगा कि आप इससे प्रतिदिन जुड़िए। वीडियो अच्छा लग रहा हो तो ज़रूर इसे आप लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और ऐसे ही वीडियो पाने के लिए इसका कुछ फीडबैक और कमेंट जरूर बताइए। ठीक है दोस्तों, इसी के साथ हम लोग मिलते हैं। जो लोग लाइक नहीं किए हैं लाइक कर लीजिए और जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram ग्रुप दिया गया है उसमें जुड़ लीजिए। हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नए नए प्रश्नों के साथ मिलते हैं। आपके फीडबैक को देखते हुए मिलते हैं कल। जय हिंद, जय भारत।